हेलो दोस्तों, नमस्ते। aunty ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम टमाटर सॉस बना रहे हैं। इसके लिए हमने लाल टमाटर लिए एक के जी। ये हमने तीन सौ ग्राम शक्कर ली है, ये लाल मिर्च पाउडर लिया है, काली मिर्च ली है, गरम मसाला लिया है,
नमक लिया है, काला नमक लिया है।
ये हमने विनेगर लिया है।
अब हम टमाटर लेंगे, इसके ये ऊपर का जो भाग है वो हम काट देंगे और इसके चार पीस कर देंगे।
अब हमने सारे टमाटर काट लिए हैं। अब हमने गैस ऑन कर दी है। टमाटर हमने इसमें रख दिया है। अब हम ढक के रख देंगे। इसको पाँच मिनट के लिए हम रख देंगे। दो मिनट के बाद हम खोल के देखेंगे, इसको चला के देखेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, बस दो चम्मच डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब इसको फिर ढक के रख देंगे। अब मेरे सात मिनट हो गए हैं। अब मैं निकाल के देखती हूँ। देखिए, अब हमारा उबाला आ चुका है। आप इसमें कुकर में भी बना सकते हो, कुकर में दो सीटी ले सकते हैं और उसमें थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा। अब इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे।
अब हमारे टमाटर ठंडे हो चुके हैं, हल्के से गर्म है।
इस इसको मिक्सर जार में डाल देंगे। अब हम इसको पीस लेंगे। अब हमारे टमाटर पिस चुके हैं।
अब हम इसको चलनी में छान लेंगे।
इसको अच्छे से चला लेंगे जिससे इसका सारा नीचे कस निकल जाएगा।
अब ये देखिए हमारा गूदा रह गया है। अब ये गूदा सब्जी में भी काम में ले सकते हैं और हम चटनी भी बना सकते हैं और इसको वेस्टेज नहीं फेंकना चाहिए। अब हमने गैस ऑन कर दिया, अब इसको गैस के ऊपर रख दिया है। अब हम इसको चलाएंगे। अब इसमें उबाला आ गया है। अब हाफ कप चीनी डाल देंगे हम। ये नमक डाल देंगे, काला नमक, आधी से कम हम नमक डाल देंगे, सादा नमक। काली मिर्च डाल देंगे आधी चम्मच, आधी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इसमें गार्लिक भी डाल सकते हो, मैंने गार्लिक डाली नहीं है। गार्लिक को पीस के गार्लिक का पेस्ट बना के और इसमें डाल सकते हैं। अब इसको हम बराबर चलाएंगे। अब ये टमाटर सॉस जब मन में है तभी बना सकते हैं आप, क्योंकि टमाटर हमेशा आते ही रहते हैं और ये टमाटर सॉस वैसे ही बच्चों को बहुत अच्छी लगती है। कम से कम इसको दस मिनट लगेंगे, थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तब तक हम चलाएंगे। अब देखिए हमारी टमाटर सॉस बन चुकी है। अब हम इसमें विनेगर डालेंगे, एक चम्मच विनेगर डालेंगे। इसमें हमारी शक्कर लगी है एक किलो में पचास ग्राम, और यदि खट्टे टमाटर होंगे तो उसमें थोड़ी ज़्यादा लग जाएगी, क्योंकि मेरे टमाटर मीठे थे इसलिए मेरे पचास ग्राम लगी है शक्कर। अब हमारे टमाटर सॉस खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप खाइए और मज़े लीजिए। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।